नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, बहुत ही बड़ी खबर है Indian Navy के लिए, क्योंकि उसे प्रोजेक्ट 15B के हिसाब से विशाखापट्टनम क्लास का पहला Guided Missile Destroyer मिल चुका है। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो दोस्तों, Indian Navy को अपना पहला P15B stealth guided missile destroyer मिल चुका है और बड़ी बात यह है कि इसे एक local firm Mazagon Dock ship builder ने ही बनाया है। इस शिप जिसका नाम विशाखापट्टनम है, इसकी डिलीवरी ये साबित करती है कि इंडियन गवर्नमेंट कितनी समर्पित है मेक इन इंडिया के लिए, आत्मनिर्भर भारत के लिए, क्योंकि इसे लोकली बनाया गया है तो इससे हमारे इंडिजिनस वारशिप कंस्ट्रक्शन प्रोग्राम को एक बहुत बड़ा बूस्ट मिलेगा। और इस Guided Missile Destroyer की सबसे बड़ी खासियत यह है कि ये एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल को अपने डेक से लॉन्च कर सकता है और ये मिसाइल पूरी तरह से गाइडेड होगी और इससे Indian Navy की कॉम्बैट रेडीनेस और ज़्यादा बढ़ जाएगी, स्पेशली चाइना की स्थिति को देखते हुए, जिस तरह से वह इंडियन ओशियन रीजन के अंदर अपना प्रभुत्व बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। और चूंकि आप जानते हैं कि सभी देशों का यही मानना है कि इंडियन ओशियन रीजन के अंदर एक फ्री पॉलिसी होनी चाहिए, सभी के लिए एक जैसी होनी चाहिए, चाइना ऐसा नहीं चाहता और सभी देश चाइना के खिलाफ लगे हुए हैं। इंडिया इसके अंदर सेंट्रल पॉइंट पे आता है क्योंकि ये हमारे देश के साथ ही लगता है, तभी इसका नाम भी इंडियन ओशियन रीजन है। ऐसे में Indian Navy का पावरफुल होना बहुत ही ज़रूरी है। और दोस्तों, आपको ये भी बता दूं कि इससे पहले भी हमारे पास P15A class के डेस्ट्रॉयर हैं और ये उसी का एक फॉलो अप ऑर्डर है। बड़ी बात यह है कि इसमें इन्हें इंडिया में बनाया जाना है और इनकी वेपनरी के अंदर बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट की गई है। इनकी टेक्नोलॉजी अब बहुत ज़्यादा है पहले की तुलना में और साथ ही इनके अंदर स्टेल्थ प्रॉपर्टी भी है। और इस प्रोजेक्ट के तहत ऐसे चार शिप बनाए जाने हैं जिनकी अगर कॉस्ट की बात करें तो ये लगभग 4.8 बिलियन डॉलर के करीब है, यानी 35,800 करोड़ रुपए के करीब है। और दोस्तों, इसके आर्मामेंट की बात करें स्पेशली एंटी एयर मिसाइल की, तो इसके अंदर चार आठ सेल वाले वर्टिकल लॉन्च सिस्टम लगे हुए हैं जो 32 बराक ए टी आर मिसाइल से लैस है, जिनकी रेंज 150 किलोमीटर तक है। और वहीं अगर एंटी शिप या लैंड अटैक की मिसाइल की बात की जाए तो इसके अंदर दो आठ सेल वाले वर्टिकल लॉन्च सिस्टम लगे हुए हैं जो ब्रह्मोस एंटी शिप मिसाइल से लैस हैं और ऐसी 16 ब्रह्मोस मिसाइल इनके अंदर कैरी की जा सकती हैं। और इसके अलावा इसके अंदर one into seventy six M M की नेवल गन लगी हुई है और चार A K six three zero M gun लगी हुई है। और एंटी सबमरीन Warfare के लिए इसके अंदर चार 533 एम एम के टोरपीडो ट्यूब्स भी लगी हुई हैं, जिसके अंदर से हमारा लोकली बना वरुणास्त्रा टोरपीडो लॉन्च किया जा सकेगा। और दो R B U six thousand anti submarine rocket launcher भी इसके अंदर दिए गए हैं। और साथ ही दोस्तों, ये दो हेलीकॉप्टर कैरी कर सकता है जो कि एच ए एल के ध्रुव भी हो सकते हैं और सी किंग भी हो सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों, चार में से हमें पहला विशाखापट्टनम क्लास का डेस्ट्रॉयर मिल चुका है। ये Indian Navy के लिए और इंडिया के लिए बहुत बड़ी बात है। धन्यवाद, जय हिंद।